कोई एक जूट सौबार बोला जाए तो वो भी जनता और आम आदमी को सच लगने लगता है। कर दिये कि एक और तो सरकार दीन लाख करोड से अधिक के बोज में दब गई है। उन दोनों ही समाज में अब भिडंत देखने को मिलती है। अर्विंद केज्रिवाल और आम आदमी पार्टी ने दावा किया था कि जैसे ही वो सत्ता में आएंगे गुटका साहिब की बेयत भी करने वाली दोशी को सजा दी जाएगी लेकिन उनकी भी निर्मर महत्या करती गई। आम आदमी पार्टी को पंजाब की जनता ने बेहतर परिवर्तन के विकल्प में चुना और अपार्ट जन समर्थन भी दिया। लेकिन केज्रिवाल के छोटे सिपाही भगवन्त मान आर्थिक के साथ साथ कानून विवस्था की मोच्चे पर भी पीछे दिखते हैं। लेकिन यहां एक आदमी शराफ पी कर प्रदेश चला रहा है। हरसंद को और ने कहा कि भगवन्त मान एक डमी सीम है। सरकार तो दिली से चल रही है। विपक्ष ने वर्तमान आमाद्मी पार्टी के मानसरकार पर आरोप लगाया कि आमाद्मी पार्टी के शासनकाल में पंजाब एक बार फिर खालिस्तानी उग्रवात कस्षिर उठाने के कगार पर पहुँचा दिया है जिस तरह से पंजाब में आतंकी कटनाओं को अंजाम दि कि देखिए जी हमने भगवन्तमान जैसे आमाद्मी को मुख्यमंत्री बना दिया तो हम इस राज में आप में से भी मुख्यमंत्री बनाएंगे अर्वेंदे के जिवाल को समझने की जरूरत है कि भगवन्तमान पंजाब के मुख्यमंत्री है और उन्हें भगवन्तमान को क काम करने के लिए पंजाब में रहने दीना चाहिए ना कि चुनावरा जिमेश साथ में घूमते नहीं न चाहिए